नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं Decode Manish. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने zee5 के ऐप को किस तरीके से अपने फायर स्टिक में या फिर कहूँ smart tv के अंदर एक्टिवेट करेंगे या फिर कहूँ साइन इन करेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ नीचे दिए गए बेल को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि हम किस तरीके से अपने zee5 के ऐप को अपने smart tv में या फिर कहूँ फायर स्टिक के अंदर एक्टिवेट करेंगे। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि सबसे पहले अपना zee5 का जो ऐप है अपने फायर टीवी में या फिर smart tv में इंस्टॉल कर लेना है और उसे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अगर देख सकते हैं कि मैंने अपना जो zee5 का ऐप है वो इंस्टॉल कर लिया है। मैं यहाँ से इसे ओपन कर लेता हूँ। अब जैसे हमने इसे zee5 के ऐप को ओपन किया तो यहाँ पर हमारे पास लॉगिन करने के दो ऑप्शन आ गए, login with zee5, login with Amazon. ठीक है, तो हम यहाँ से लॉगिन विद zee5 पे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही हमने लॉगिन विद zee5 पे क्लिक करा तो यहाँ हमारे सामने एक कोड दे दिया गया। अब इस कोड को हम किस तरीके से एक्टिवेट करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, जैसे कि बहुत से लोगों को पता भी होगा कि यहाँ पे अपने zee5 का जो ऐप है वो अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल कर लेना है, लॉगिन कर लेना है। उसके बाद क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैंने जो अपने फ़ोन के अंदर zee5 का जो ऐप है वो इंस्टॉल कर रखा है। मैं इसे यूज़ भी करता हूँ और यहाँ पे लॉगिन भी किया हुआ है। मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, यहाँ से मैंने लॉगिन कर दिया। अब आपने क्या करना है, इस ऐप में ये जो मोर का जो ऑप्शन है इस पर टैप कर लेना है। ठीक है, इस पर टैप जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर आपके अकाउंट्स की डिटेल आ जाएगी। अब यहाँ पर आप जब नीचे देखेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा एक्टिवेट टीवी का। तो इस एक्टिवेट टीवी पे टैप कर लीजिए आप। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इसमें लिखा आ गया activate zee5 on your TV, enter the activation code display on your TV screen. तो वो जो कोड है उस कोड को हमें यहाँ पे फिल करना है, जिससे कि हमारा जो zee5 का जो ऐप है हमारे टीवी के अंदर या फायर स्टिक के अंदर वो एक्टिवेट हो जाए। तो चलिए हम यहाँ पे उसे फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर और बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर अगर आपका कोड स्मॉल कैप्स में है तो आप स्मॉल कैप्स में टाइप कीजिए, अगर आपका कैपिटल लेटर्स में है तो आप कैपिटल लेटर्स में टाइप कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ से हम इसे फिल कर लेते हैं। तो कोड है हमारा। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे कोड डाल दिया है। अब यहाँ से हम इसे एक्टिवेट पे टैप कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने वो फिल किया तो यहाँ पे लिखा आ गया नीचे device with code added successfully. जो भी हमारा कोड था वो हमने यहाँ पे डाल दिया और जैसे हमने उस पर क्लिक किया तो हमारा जो smart tv के अंदर या फायर स्टिक के अंदर हमारा जो zee5 का ऐप है वो एक्टिवेट हो गया। अब यहाँ पे जो भी आपने प्रोफाइल बनाई होगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो जैसे मैंने यहाँ पे ABC बना रखी है तो मैं ABC पे क्लिक कर दूंगा। इसे यहाँ से हम अलाउ कर देते हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपका जो zee5 का ऐप है वो आपके smart tv के अंदर अब एक्टिवेट हो चुका है। आप यहाँ पे कोई भी कंटेंट आप बिना किसी रुकावट के यूज़ कर सकते हैं और देख सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ से किसी भी कंटेंट को प्ले कर देता हूँ वो यहाँ से प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, मैं थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ। ये देखिए, यहाँ से कंटेंट प्ले होना स्टार्ट हो गया है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने zee5 का ऐप है अपने smart tv में एक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।